Radio Khanchi 90.4 FM पर प्रसारित किए जाने वाले विषय वस्तु का सारा क्रेडिट प्रस्तुतकर्ता को दिया जाता है। हमारा मकसद है समाज में ज्ञान एवं सकारात्मकता को आगे बढ़ाना।
हरिओम, रेडियो खांची 90.4 FM, हम सबका रेडियो। मैं मनोज सोनी, अतिथि शिक्षक, योग विभाग, रांची विश्वविद्यालय, रांची से हूँ। आज का विषय है चित्त वृत्तियों के निरोध के उपाय। महर्षि पतंजलि द्वारा रचित योग दर्शन में चित्त वृत्तियों का वर्णन किया है। यह विषय योग दर्शन के समाधि पाद में सूत्र नंबर पाँच से लेकर ग्यारह तक चित्त वृत्तियों का वर्णन है और सूत्र नंबर बारह से लेकर सूत्र नंबर सोलह तक चित्त वृत्तियों के निरोध के उपाय बतलाए गए हैं। इससे पहले वाले भाग में हमने जाना कि पाँच वृत्तियाँ कौन कौन सी हैं। वो हैं जो छठे सूत्र में कहा है, प्रमाण विपर्य विकल्प निद्रा स्मृत्या। उन वृत्तियों के निरोध में बारहवें सूत्र में महर्षि पतंजलि जी कहते हैं, अभ्यास वैराग्याभ्यम तन्निरोध। अर्थात चित्त की वृत्तियों को निरोध करने के दो उपाय यहाँ पर बताए हैं। पहला है अभ्यास, दूसरा है वैराग्य। चित्त का स्वाभाविक बहिर्मुख प्रवाह वैराग्य द्वारा निवृत्त होता है। अभ्यास द्वारा आंतरिक प्रवाह स्थिर हो जाता है। चित्त वृत्तियों का प्रवाह परंपरागत संसार के बल से संसारिक भोगों की ओर ही चलता रहता है। हम संसार की मोह माया में, उसकी वासना में इन वृत्तियों के कारण व्यक्ति फंसा रहता है। उस प्रवाह को रोकने का उपाय वैराग्य है और उसे कल्याण मार्ग में ले जाने का उपाय अभ्यास है। जिस प्रकार पक्षी का आकाश में उड़ना दोनों ही पक्षों के अधीन है, न केवल एक पक्ष के, उसी प्रकार समस्त वृत्तियों का निरोध न केवल अभ्यास से ही और न केवल वैराग्य से ही हो सकता है, किंतु उसके लिए अभ्यास और वैराग्य दोनों का ही होना अत्यंत आवश्यक है। तमोगुण की अधिकता से चित्त में लय रूप निद्रा, आलस्य आदि दोष उत्पन्न होते हैं और रजोगुण की अधिकता से चित्त में चंचलता रूप विक्षेप दोष उत्पन्न होते हैं। अभ्यास से तमोगुण की निवृत्ति होती है और वैराग्य से रजोगुण की निवृत्ति होती है। इन्हीं चित्त वृत्तियों के निरोध के उपाय में श्रीमद् भागवत गीता के छठे अध्याय में पैंतीसवें सूत्र में भगवान श्री कृष्ण जी अर्जुन को कहते हैं कि मन को रोकने के अभ्यास और वैराग्य दोनों ही साधन बतलाए हैं। वो कहते हैं, असंशयम महाभावो मनो दुर्निग्रहम चलम अभ्यासेन तु कौन्तेय वैराग्येण च ग्रहते। तेरहवें सूत्र में महर्षि जी अभ्यास के लक्षण बताते हैं। कहते हैं, तत्र स्थितो यत्नोभ्यास, अर्थात पठन, पाठन, लेखन, पाक, क्रय विक्रय, सीवन, नृत्य गायन आदि सभी कार्य अभ्यास से ही सिद्ध होते हैं। अभ्यास के बल से रस्सी पर चढ़े हुए नट तथा सर्कस आदि में न केवल मनुष्य, किंतु सिंह, घोड़ा आदि पशु अपनी प्रकृति के विरुद्ध आश्चर्यजनक कार्य करते हुए देखे जाते हैं। अभ्यास के प्रभाव से अति दुखासाध्य कार्य भी सिद्ध हो सकते हैं। इस सूत्र में महर्षि पतंजलि जी व्याख्या में तत्र का शाब्दिक अर्थ बताते हैं कि उसका अर्थ होता है वहाँ, पर इस सूत्र के संदर्भ में तत्र का तात्पर्य दोनों से है। अभ्यास का अर्थ आध्यात्मिक साधना में पूर्णतया स्थिर हो जाना है। यहाँ प्रयत्न का तात्पर्य चित्तवृत्तियों के निरोध से है। इसमें ध्यान, कर्म योग, ध्यान योग आदि अन्य अभ्यास भी शामिल किए जा सकते हैं। पर यह स्मरण रहे कि किसी भी काम को थोड़े समय तक करना अभ्यास नहीं है। अभ्यास का तात्पर्य निरंतर प्रयत्न से है। इसे आप कभी छोड़ नहीं सकते। वह आपके व्यक्तित्व का एक अभिन्न अंग हो जाता है। आपके व्यक्तिगत स्वभाव का अनिवार्य हिस्सा हो जाता है। इस पर बल देने के लिए महर्षि जी ने यहाँ पर स्थितौ शब्द का प्रयोग किया है, जिसका अर्थ अटल रूप से या दृढ़तापूर्वक स्थिर हो जाना होता है। दूसरा शब्द है इस श्लोक में यत्न या प्रयास, अर्थात संपूर्ण प्रयास, पूर्ण रूप से, चाहे वह क्रिया योग हो या हठ योग हो या ध्यान योग हो, पूर्ण रूप से प्रयास हमको करना है। यहाँ पर एक बात आती है कि असफलता असफलता केवल यह सिद्ध करती है कि सफलता का प्रयत्न पूरे मन से नहीं किया है। यह अभ्यास क्रम हमारा दृढ़ किस प्रकार हो तो इसके लिए चौदहवें सूत्र में कहते हैं, सतु दीर्घ काल नैरंतर्य सत्कारा सेवितो दृढ़ भूमि अर्थात दृढ़ भूमि दृढ़ता के साथ इस अभ्यास को करना चाहिए। दीर्घकालीन मतलब दीर्घकाल का यहाँ पर क्या लंबे समय तक अपने साधन के अभ्यास को दृढ़ बनाने के लिए साधक को चाहिए कि वे उसमें कभी उकतावे नहीं। यह दृढ़ विश्वास रखे कि किया हुआ अभ्यास कभी बेकार नहीं हो सकता। अभ्यास के बल से मनुष्य निश्चित ही अपने लक्ष्य को प्राप्त कर लेता है। अभ्यास की तीन शर्तें हैं। पहली, पूरी निष्ठा के साथ श्रद्धा पूर्वक किया जाना चाहिए। दूसरी शर्त है इसमें उसमें निरंतरता होनी चाहिए, उसको बीच में कभी तोड़ना नहीं है। तीसरी, उसे दीर्घकाल तक करते रहना चाहिए। जब ये तीनों शर्तें पूरी हो जाती हैं, तब अभ्यास न केवल दृढ़ होता है, अपितु वह व्यक्ति के स्वभाव का अंग बन जाता है। प्रायः ऐसा देखने में आता है कि साधक प्रारंभ में तो बहुत उत्साह के साथ, जोश के साथ रहते हैं, किंतु बाद में जैसे जैसे समय बीतता है उसका विश्वास डगमगाने लगता है। ऐसी स्थिति एक योग साधक के सामने कभी नहीं आनी चाहिए। जो इस जीवन में योग के लक्ष्य को प्राप्त करना चाहता है, जब तक कोई ठोस व महत्वपूर्ण उपलब्धि साधक को प्राप्त न हो जाए, साधक को अपनी साधना निरंतर करनी चाहिए, किंतु ऐसा कुछ बिरले साधक ही कर पाते हैं। अधिकतर तो बीच में ही छोड़ देते हैं, इसलिए उनको लाभ प्राप्त नहीं होता। इस श्लोक में एक शब्द है नैरंतर्य, नैरंतर्य अर्थात बिना रुकावट के सतत अभ्यास। अंतर का मतलब भेद होता है और इस भेद के अभाव को नैरंतर्य कहते हैं। अर्थात सतत, लगातार, बिना रुके साधना में निरंतरता अत्यंत आवश्यक है, क्योंकि यदि अभ्यास में जब तब बाधा आती रहेगी तो विद्यार्थी को उसका समुचित लाभ नहीं मिल पाएगा। अर्थात आध्यात्मिकता की परिपक्वता, उसकी मजबूती नहीं होगी। अतः साधक जब कभी अभ्यास आरंभ करे तो उसे लंबे समय तक अपनी साधना जारी रखनी चाहिए। कई साधकों को ऐसा यह भ्रम हो जाता है कि मात्र कुछ महीनों के अभ्यास द्वारा आध्यात्मिक विकास की अवस्था को प्राप्त किया जा सकता है, किंतु यह एकदम गलत धारणा है। इस अवस्था को प्राप्त करने के लिए कई जन्म लग सकते हैं। साधक को ना तो अपना धैर्य खोना चाहिए और ना ही किसी प्रकार से शीघ्रता करनी चाहिए। हमारे प्राचीन साहित्य में ऐसे अनेकों उदाहरण मिलते हैं जिसमें स्पष्ट रूप से कहा गया है कि योग के सर्वोच्च लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए कई जन्म लग सकते हैं। साधना में समय की अवधि इतनी महत्वपूर्ण नहीं है जितनी कि अभ्यास की निरंतरता महत्वपूर्ण है। साधक जब तक अपने लक्ष्य को प्राप्त न कर ले तब तक निर्बाध रूप से उसे अपना अभ्यास जारी रखना चाहिए। इसमें चाहे जितना समय लग जाए, साधक को कभी इसमें अपनी हिम्मत नहीं हारनी चाहिए, बल्कि निष्ठापूर्वक अभ्यास जारी रखना चाहिए। अब यहाँ पर श्रद्धा सबसे अनिवार्य हो जाती है, क्योंकि सिर्फ यही वह तत्व है जिसके बल पर साधक जीवन की विषम परिस्थितियों में भी अभ्यास को जारी रखने के प्रति धैर्य और ऊर्जा प्राप्त करता रहता है। यदि साधक में अपने अभ्यास के प्रति पूर्ण श्रद्धा है कि उसके द्वारा वह अपने लक्ष्य को अवश्य प्राप्त कर लेगा तो लक्ष्य को प्राप्त करने के बाद अन्य सारी चीज़ें साधक के सामने कोई मायने नहीं रखती हैं। महर्षि पतंजलि जी कहते हैं कि श्रद्धा और विश्वास और लगन के साथ दीर्घ काल तक अभ्यास किया जाए तो निश्चित रूप से मन की पाँचों वृत्तियों का निरोध हो जाएगा। अब पंद्रहवें सूत्र में वैराग्य की चर्चा करते हैं, कहते हैं, दृष्टानुश्रविक विषय वितृष्णस्य वशीकार संज्ञा वैराग्यम। विषय दो प्रकार के हैं, दृष्ट और अनुश्रविक। दृष्ट वे हैं जो इस लोक में दृष्टिगोचर होते हैं, जैसे रूप, रस, गंध, शब्द, स्पर्श, धन, संपत्ति, अन्न खान पान स्त्री, राज, ऐश्वर्य आदि। और अनुश्रविक वे हैं जो वेद और शास्त्रों से सुने गए हैं। व्यक्ति जिन इंद्रियगत वस्तुओं का अनुभव कर चुका है और जिनका उसने अनुश्रवण किया है, अर्थात जिनके विषय में उसने सुना है, उनकी लालसा से मुक्त हो जाता है। तब चेतना की यह अवस्था वैराग्य कहलाती है। जब व्यक्ति उन सभी सुखद वस्तुओं के प्रति लालसा रहित, तृष्णा रहित, वासना रहित हो जाता है, जिन्हें उसने अपने जीवन में स्वयं देखा है या जिसके विषय में सुना है, तब मन की उन अवस्थाओं को वैराग्य कहते हैं। इंद्रियों के माध्यम से सुखद वस्तुओं के सुख का अनुभव प्राप्त होना दृष्ट के अंतर्गत आता है। ऐसे सभी अनुभव जो व्यक्तिगत ज्ञानेंद्रियों की परिधि में आते हैं, दृष्ट कहलाते हैं। अनुश्रविक वस्तुएँ वे हैं जिनका अनुभव व्यक्ति ने स्वयं नहीं किया है, बल्कि जिनके विषय में उसने दूसरे लोगों से सुना अथवा पुस्तकों में पढ़ा है, वे अनुश्रविक वस्तुएँ हैं। अतः वैराग्य पूर्णतः बुद्धि की एक प्रक्रिया है। यह अपने आप में कोई पंथ नहीं है। यदि ऐसा कोई सोचता है कि वैराग्य के अभ्यास के लिए उसे अपना जीवन बदलना पड़ेगा तो वह भ्रम है। वैराग्य व्यक्ति के जीवन के सभी अनुभूतियों का अंतिम लेखा जोखा है। पारिवारिक एवं सामाजिक दायित्वों का निर्वहन करते हुए भी वैराग्य उत्पन्न हो सकता है। उसके लिए अपने कर्तव्यों एवं विभिन्न कर्मों का त्याग आवश्यक नहीं है, बल्कि ज़रूरत यह है कि राग और द्वेष को छोड़ने की। ये राग और द्वेष हमने अगले सूत्र में जो क्लेश में इसका वर्णन किया है, साधना पात के तीसरा सूत्र है ये, अविद्या स्मृता राग दोषा अभिनिवेशा क्लेशा। ये क्लेश के अंतर्गत दो आते हैं, राग और दोष। उनको छोड़ने की जो व्यक्ति की अवचेतन की पीड़ा के मुख्य कारण है। गीता में यह स्पष्ट कहा गया है कि व्यक्ति इसी जीवन में अपने सभी कर्तव्यों का निर्वाह करते हुए मुक्त हो सकता है। वह शर्त वह अपने कर्मों के अच्छे या बुरे प्रभावों से स्वयं को अलग कर ले, अर्थात अनासक्त हो जाए। व्यक्ति केवल अपने कार्य को करता रहे, उसकी फल की इच्छा न करे। और हर व्यक्ति का अपना एक परिवार है, एक समाज है। अगर वो अपने मन में कर्ता भाव रखेगा कि मुझे अपने कर्तव्यों का पालन करना है, और कर्तव्यों का पालन करते करते वो निश्चित रूप से उसमें आसक्ति न लाए, उसमें वैराग्य की भावना के साथ अपने कर्तव्यों का बोध के साथ आगे बढ़ता जाएगा तो निश्चित रूप से वह वैराग्य को प्राप्त करता है। वैराग्य सदा व्यक्ति के अंतरम से प्रकट होता है। आप जिस प्रकार के कपड़े पहनते हैं अथवा जिन लोगों के साथ रहते हैं, यह महत्व नहीं रखता, बल्कि अपने जीवन में आने वाली विभिन्न वस्तुओं, व्यक्तियों और घटनाओं के प्रति किस प्रकार का दृष्टिकोण अपनाते हैं, वह अधिक महत्वपूर्ण है। वैराग्य के द्वारा एक संतुलित व समन्वित दृष्टि विकसित होती है। व्यक्ति सभी के प्रति प्रेम एवं करुणा का अनुभव करता है, जबकि अनासक्त भाव भी विद्यमान रहता है। वैराग्य व्यक्ति के स्वच्छ मन तथा शांति की अभिव्यक्ति है। यह साधक को अपार सुख और शांति प्रदान करता है, जो सुख सदा निर्वाध एवं अपरिवर्तित होता है। भले ही साधक के जीवन में प्रिय अथवा अप्रिय घटना घटे, इससे उस पर साधक पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। अब सोलहवें सूत्र में वैराग्य के लक्षण बताते हैं। कहते हैं, तत्परम पुरुष ख्यातेर गुण वैतृष्णम, अर्थात वैराग्य की उच्चतम अवस्था वह है जिसमें पुरुष का ज्ञान प्राप्त होने के कारण गुणों के प्रति वितृष्णा हो जाती है। जब चित्त से उनकी तृष्णा निवृत्त हो जाती है, तब चित्त एकाग्र हो जाता है। यही संप्रज्ञात समाधि है। इसकी उच्चतम अवस्था में चित्त और पुरुष के भेद का साक्षात्कार होता है। इसका नाम पुरुष ख्यातिर तथा विवेक ख्याति है।
इस वैराग्य के उदय होने से योगी धर्मेद समाधिनिष्ठ हुआ अपने मन में महसूस करता है कि जो प्राप्त करने योग्य था वह प्राप्त हो गया और जो नाश करने योग्य था, जैसे कि पंचक्लेश, अविद्या, अस्मिता, राग, द्वेष, अभिनिवेश, ये नष्ट हो गए। अब संसार का यह चक्र सिलसिला टूट गया है, जिसके टूटे बिना मनुष्य उत्पन्न होकर मरता है और मरकर उत्पन्न होता है। यह पर वैराग्य ही ज्ञान की पराकाष्ठा, परम सीमा है। इसी के निरंतर अभ्यास से कैवल्य होता है। आज यहाँ पर हमने चित्त वृत्तियों के निरोध के उपाय पर चर्चा की। ओम शांति शांति शांति।